हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज है 1 मई। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 1 मई 2021 के Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो आने वाली सभी वीडियोज का नोटिफिकेशन पाने के लिए। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल और क्विज मिल जाएगी MJT ऐप पर। गूगल प्ले स्टोर से आप MJT ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। फुल डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ क्विज आपको प्रोवाइड की जाएगी। चलिए बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चंस की। लास्ट डे का हमारा पहला क्वेश्चन था आपसे, अमेरिका के वर्तमान विदेश सचिव कौन है? तो वो है एंटोनी ब्लिंकन। अगला क्वेश्चन था, सिप्री रिपोर्ट के अनुसार हथियार आयात करने के मामले में भारत किस स्थान पर है? इस क्वेश्चन में बहुत से लोग कंफ्यूज हुए। देखिए अभी जो रिपोर्ट आई थी वो आई थी कि हथियारों पर सैन्य खर्च करने वाला, ठीक है, सेना पर खर्च करने वाले एक देश के मामले में भारत था तीसरे स्थान पर। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए हथियारों के आयात करने के मामले में भारत किस स्थान पर है, तब आपको दूसरा बताना है। इसमें मैक्सिमम बच्चों ने गलत आंसर किया है। ध्यान रखिएगा, छोटे-छोटे ही अंतर रहते हैं जो क्वेश्चन को चेंज कर देते हैं और उनका आंसर अलग हो जाता है। चलिए बात करते हैं आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, आयुष्मान भारत दिवस कब मनाया जाता है? तो आयुष्मान भारत दिवस दोस्तों मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 30 अप्रैल को। क्यों? क्योंकि 30 अप्रैल के ही दिन दोस्तों, अप्रैल में ही 2018 में शुरू हुआ था आयुष्मान भारत योजना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस योजना की शुरुआत की थी। आयुष्मान भारत दिवस उसी की याद में मनाया जाता है। ये दुनिया का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा मेडिकल से रिलेटेड कोई स्कीम है, मेडिकल योजना है, सबसे बड़ा स्वास्थ्य कवर योजना है दुनिया का। इसका लक्ष्य दोस्तों प्रति परिवार प्रतिवर्ष 5 लाख रुपए तक का स्वास्थ्य कवर प्रदान करना है। इसके बारे में मैंने आपको कई बार बताया हुआ है। आयुष्मान भारत योजना या इसे पीएमजेएवाई योजना भी कहते हैं। पीएमजेएवाई योजना यानी पीएमजय योजना, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इसका भी फुल फॉर्म कई बार पूछा गया है। देखिए अब ये योजना के तहत होता क्या है कि जो इसके लाभार्थी होते हैं, जिनका कार्ड बना हुआ होता है, उनको उस वर्ष तक, एक वर्ष तक 5 लाख रुपए तक का फ्री में, मुफ्त में इलाज कराया जाता है। ठीक है, बीमा कवर प्रदान किया जाता है। 2018 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ये योजना शुरू की गई थी। अच्छा, एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखिए इसकी घोषणा हुई थी 30 अप्रैल को, इस वजह से आयुष्मान भारत दिवस मनाया जाता है। इसकी शुरुआत अगर पहली बार कहें ग्राउंड लेवल पर, तो शुरुआत की घोषणा रांची में हुई थी, रांची झारखंड में। वहां पर भी नरेंद्र मोदी जी ने इसकी शुरुआत की थी। वो दिन था 23 सितंबर, 23 सितंबर 2018, यानी कुछ महीनों के बाद। ठीक है, तो वो पूरी तरीके से शुरू किया गया था। चलिए अगला देखते हैं।
दुनिया का सबसे लंबा पैदल यात्री सस्पेंशन ब्रिज कहाँ शुरू किया गया? तो दोस्तों दुनिया का सबसे लंबा पैदल यात्री सस्पेंशन ब्रिज शुरू किया गया पुर्तगाल में। देखिए इमेज में ये है ब्रिज, पुर्तगाल में स्थापित किया गया है। दुनिया का सबसे लंबा पैदल यात्री सस्पेंशन ब्रिज है। नाम क्या है? 516 अरक्का, 516 अरक्का, ये है इसका नाम। अब इसके नाम के पीछे भी स्टोरी है। 516 का मतलब होता है इसकी लंबाई 516 मीटर है, इसलिए इसके नाम में 516 लिखा हुआ है। अरक्का का मतलब होता है, अरक्का वहाँ के शहर का नाम है जिस शहर में ये ब्रिज स्थापित है। तो यानी कि इसका नाम जो है उस शहर के नाम से और उसकी लंबाई के ऊपर रखा गया है। ये पुल जो है दोस्तों अगो आइरिस झरना यानी कि जो वाटरफॉल है और पावा घाटी, इन दोनों को कनेक्ट करता है। ये तिब्बतीय शैली का एक नमूना है, बनाया गया है, सस्पेंशन ब्रिज है। पुर्तगाल आया है, पुर्तगाल के बारे में बात करते हैं, देखते हैं वर्ल्ड मैप में है कहाँ पर पुर्तगाल। तो वर्ल्ड मैप में देखिए दोस्तों, सबसे पहले ये रहा हमारा प्यारा भारत। यहाँ से आएंगे हम लोग यूरोपियन कॉन्टिनेंट में, यूरोपीय महाद्वीप में। देखिए यहाँ पर है यूरोपीय महाद्वीप, पहुँचे पहुँच गए यहाँ पर पुर्तगाल के पास, स्पेन के पास। ये है पुर्तगाल। अच्छा, आपको याद होगा दोस्तों, पुर्तगाल से ही सबसे पहले आए थे विदेशी। भारत में विदेशी आगमन में अगर बात करें तो पुर्तगाल से ही वास्को डी गामा आया था सबसे पहले। कैसे आया था? कुछ इस साइड से आया था, ठीक है, नीचे होते हुए इस साइड से होते हुए तब ये इंडिया पहुंचा था, कालीकट केरल पहुंचा था, कालीकट केरल पहुंचा था। क्लियर? तो ये भी याद रखना है, पुर्तगाली सबसे पहले आए थे इंडिया में और सबसे लास्ट में गए भी थे। पुर्तगाली ही सबसे लास्ट में गए थे, उनको भगाया गया था गोवा से 1961 के टाइम पर। चलिए फिलहाल हम लोग पुर्तगाल के बारे में बात करते हैं। इसकी राजधानी होती है लिस्बन। क्या होती है? लिस्बन होती है यहाँ की राजधानी पुर्तगाल की। और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं एंटोनियो कोस्टा। कौन है? एंटोनियो कोस्टा। यहाँ की करेंसी होती है यूरो। क्या होती है? यूरो। स्पेन से अपना बॉर्डर ये शेयर कर रहा है। चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने मर्चेंट स्टैक नामक डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया? तो आईसीआईसीआई बैंक ने दोस्तों मर्चेंट स्टैक नाम से एक डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। मर्चेंट स्टैक नाम से ये एक डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म है जो खुदरा व्यापारियों के लिए है। जो खुदरा व्यापारी होते हैं, छोटे व्यापारी होते हैं, उनके लिए है। उनके लिए कॉन्टैक्ट लेस, उनको कॉन्टैक्ट लेस बैंकिंग सुविधा प्रदान करने के लिए ये शुरू किया गया है। ठीक है, तो अभी देश में हमारे दो करोड़ से ज़्यादा खुदरा व्यापारी हैं जो आईसीआईसीआई बैंक से कनेक्ट हुए हुए हैं, तो उनके लिए ये लॉन्च किया गया है खास तौर से। आईसीआईसीआई बैंक के बारे में बात करें, इसकी स्थापना हुई थी 1994 को। मुख्यालय है मुंबई में, एमडी और सीईओ हैं संदीप बख्शी जी। ये प्राइवेट सेक्टर में भारत की दूसरी सबसे बड़ी बैंक है। प्राइवेट सेक्टर में भारत की सबसे बड़ी बैंक कौन सी है? HDFC. HDFC bank private sector में सबसे बड़ी बैंक है। दूसरे नंबर पर आईसीआईसीआई बैंक है। अच्छा, अगर पब्लिक सेक्टर में पूछा जाए या सरकारी क्षेत्र में पूछा जाए तब आप बताएंगे एसबीआई।
एसबीआई है सरकारी क्षेत्र में सबसे बड़ी बैंक। दूसरे स्थान पर कौन है? पीएनबी है, ये पब्लिक सेक्टर में है। क्लियर? चलिए अगला देखते हैं। अगला है, हाल ही में नाटो के सदस्य देशों ने कहां पर डिफेंडर यूरोप 2021 नामक अभ्यास शुरू किया? तो दोस्तों नाटो के सदस्य देशों ने अभी हाल ही में अल्बानिया में, कहां पर? अल्बानिया में डिफेंडर यूरोप 21 नाम से एक सैन्य अभ्यास शुरू किया है। नाटो के सदस्य देश हैं, इसमें अमेरिका समेत कई देश इसमें शामिल हैं, 26 से ज़्यादा देश शामिल हैं और ये काफ़ी बड़े स्तर पर युद्ध अभ्यास शुरू किया गया है। ये दोस्तों कई जगहों पर एक साथ शुरू किया गया है। बाल्टिक सागर हुआ, ठीक है, बाल्कन क्षेत्र हुए, काला सागर हुए और भी 30 से ज़्यादा क्षेत्रों में ट्रेनिंग सेंटर्स में ये शुरू किया गया है अभ्यास। नाटो आया है, नाटो के बारे में जानिए, इसका फुल फॉर्म होता है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। क्या होता है? नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इसका फुल फॉर्म बहुत पूछा जाता है, याद रखिएगा। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनचास में, हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स बेल्जियम में और इसके जनरल सेक्रेटरी हैं जेंस स्टोल्टेनबर्ग। कौन है? जेंस स्टोल्टेनबर्ग। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बजाज ऑटो के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए? तो बजाज ऑटो के नए अध्यक्ष बन गए हैं दोस्तों नीरज बजाज। नीरज बजाज को नियुक्त किया गया है। अब ये 1 मई यानी आज से अपना कार्यभार संभालेंगे। इससे पहले कौन थे या ये किसकी जगह पर आए हैं? तो ये आए हैं दोस्तों राहुल बजाज की जगह पर। राहुल बजाज जी इससे पहले अध्यक्ष थे, चेयरमैन थे और नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन भी थे। तो ये अभी इस्तीफा दिए, अपना पद छोड़े 30 अप्रैल को, ठीक है, 30 अप्रैल यानी कल। और इसके बाद ये अब अपना पद इनको दे दिए हैं नीरज बजाज को। तो नीरज बजाज होंगे अब नए अध्यक्ष और राहुल बजाज क्या रहेंगे? ये बजाज ऑटो के चेयरमैन अमरेटिस के रूप में काम करेंगे, ठीक है, चेयरमैन अमरेटिस के रूप में रहेंगे। चलिए अगला देखते हैं, निम्न में से किस दिन महाराष्ट्र दिवस और गुजरात दिवस मनाया जाता है? ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महाराष्ट्र दिवस और गुजरात दिवस ये प्रत्येक वर्ष 1 मई को मनाया जाता है। कारण ये है कि 1 मई 1960 को दोस्तों महाराष्ट्र और गुजरात ये दोनों अलग-अलग राज्य बने थे, ये दोनों राज्य अलग हुए थे। बॉम्बे पुनर्गठन अधिनियम पारित हुआ था 1960 में, जो कि 1 मई 1960 को ही लागू हुआ था। इस वजह से ही 1 मई को महाराष्ट्र दिवस और गुजरात दिवस मनाया जाता है, ठीक है। गुजराती भाषी लोग गुजरात चले गए और महाराष्ट्र या मराठी भाषी लोग महाराष्ट्र की तरफ आ गए थे। क्लियर है? चलिए अब महाराष्ट्र के बारे में पहले जानेंगे, फिर बात करेंगे गुजरात की। महाराष्ट्र देखिए दोस्तों यहाँ पर है, गुजरात यहाँ पर है। महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई। उद्धव ठाकरे जी शिवसेना पार्टी से यहाँ के हैं चीफ मिनिस्टर। गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। अच्छा, Bombay high court, Bombay high court जो है इसके चीफ जस्टिस हैं दीपांकर दत्ता। कौन है? दीपांकर दत्ता जी हैं। बॉम्बे हाई कोर्ट के अंतर्गत ही गोवा का भी जुडिशरी आता है, तो गोवा का भी हाई कोर्ट हुआ यही। क्लियर? बॉम्बे अपना या महाराष्ट्र अपना बॉर्डर किससे किससे शेयर करता है? महाराष्ट्र अपना बॉर्डर दोस्तों ये गोवा से शेयर करता है, कर्नाटका से, तेलंगाना से, छत्तीसगढ़ से, मध्य प्रदेश से और गुजरात से शेयर करता है। क्लियर? अब बात करते हैं गुजरात की।
गुजरात देखिए मैप में ये रहा। गांधीनगर इसकी राजधानी है। विजय रूपाणी जी बीजेपी पार्टी से यहाँ के चीफ मिनिस्टर, गवर्नर है आचार्य देवव्रत। गिर नेशनल पार्क, नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य ये गुजरात में ही है। गुजरात हाईकोर्ट गुजरात हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस हैं विक्रम नाथ। कौन है? विक्रम नाथ जी। गुजरात देखिए किससे किससे अपना बॉर्डर शेयर कर रहा है। गुजरात अपना बॉर्डर दोस्तों राजस्थान से शेयर करता है, मध्य प्रदेश से और महाराष्ट्र से शेयर करता है। ठीक है, गुजरात इसकी तटीय सीमा सबसे ज़्यादा है। भारत में किसी भी राज्य की अपेक्षा तटीय सीमा सबसे ज़्यादा है, कोस्टल बॉर्डर सबसे ज़्यादा है। गुजरात में ही दोस्तों साबरमती नदी बहती है और साबरमती नदी के किनारे ही बसा है शहर अहमदाबाद। ये क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखना है आपको। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, 30 अप्रैल को मशहूर टीवी पत्रकार रोहित सरदाना का निधन हो गया। इन्हें निम्न में से कौन सा पुरस्कार मिल चुका है? तो दोस्तों रोहित सरदाना, इनको आप जानते भी होंगे, बहुत ही फेमस ये टीवी पत्रकार थे, एंकर थे, आज तक में अभी वर्तमान में काम कर रहे थे और इनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। पहले तो कोविड हुआ था, कोविड के बाद ये रिकवर हुए तो फिर हार्ट अटैक की वजह से इनका निधन हुआ। तो इन्हें गणेश शंकर विद्यार्थी पुरस्कार से नवाजा जा चुका था 2018 में। करियर की शुरुआत इन्होंने दोस्तों सहारा न्यूज़ से की, फिर 2004 से ये जी न्यूज़ से जुड़े, बाद में 2017 में ये आज तक से जुड़ गए और इनके कुछ फेमस प्रोग्राम थे जिस वजह से ये बेबाक अंदाज की वजह से ये जाने जाते थे और काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो गए थे। जी न्यूज़ में इनका पॉपुलर शो था ताल ठोक के और आज तक में पॉपुलर शो था दंगल डिबेट। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने बौद्ध मंदिर में 3.3 लाख मोमबत्तियां जलाकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया? तो दोस्तों अभी हाल ही में थाईलैंड ने बौद्ध मंदिर में 3.3 लाख मोमबत्तियां जलाकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। थाईलैंड में थाईलैंड में एक बौद्ध मंदिर है, क्या नाम है? धम्मकाया बौद्ध मंदिर। तो उसमें अभी हाल ही में 3.3 लाख मोमबत्तियां जलाई गई हैं और एक नया गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बना है। हालांकि दोस्तों आपको याद होगा अयोध्या के दीपोत्सव में छः लाख छः हज़ार से ज़्यादा दीपक जले थे और एक नया गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बना था, लेकिन वो सबसे ज़्यादा दीपक जलाने का रिकॉर्ड था। यहाँ पर मोमबत्तियाँ जलाई गई हैं बौद्ध मंदिर में, ठीक है, थाईलैंड के बौद्ध मंदिर में ये जलाई गई हैं और ये जो बौद्ध मंदिर है ये इक्यावन वर्ष पुराना मंदिर है, तो वहाँ पर बौद्ध भिक्षुओं के द्वारा ये जलाया गया है धम्मकाया मंदिर में। क्लियर। चलिए थाईलैंड की राजधानी दोस्तों होती है बैंकॉक, मुद्रा है थाई बहत। अगला, आईपीएल में 50 अर्धशतक लगाने वाले पहले बल्लेबाज कौन बने? तो वो बन गए हैं डेविड वार्नर। ये आईपीएल में इंडियन प्रीमियर लीग में 50 अर्धशतक लगाने वाले पहले और इकलौते खिलाड़ी बन गए हैं। सेकंड पोजीशन पर अभी शिखर धवन है। शिखर धवन अभी 43 में 43 50 लगाए हुए हैं, यानी तिरालीस अर्धशतक इनके नाम है। तीसरे स्थान पर है विराट कोहली। विराट कोहली के नाम अभी 40 अर्धशतक हैं। डेविड वार्नर 50 अर्धशतक के साथ टॉप पर हैं, इकलौते खिलाड़ी हैं आईपीएल के। अच्छा, इन्होंने अभी एक और रिकॉर्ड बनाया है उसी मैच में जिस मैच में सीएसके के खिलाफ इन्होंने ये कीर्तिमान हासिल किया था।
इन्होंने दस हज़ार से ज़्यादा रन भी कंप्लीट कर लिए हैं अपने और दस हज़ार से ज़्यादा रन बनाने वाले ये टी ट्वेंटी क्रिकेट में चौथे खिलाड़ी बन गए हैं। ध्यान रखिएगा, आईपीएल में तो ये बने अर्धशतक लगाने वाले पहले खिलाड़ी, लेकिन ओवरऑल टी ट्वेंटी क्रिकेट में ये दस हज़ार से ज़्यादा रन कंप्लीट कर चुके हैं और दस हज़ार से ज़्यादा रन कंप्लीट करने वाले ये चौथे खिलाड़ी बन गए हैं। बाकी तीन कौन हैं? बाकी तीन हैं क्रिस गेल, किरण पोलार्ड और शोएब मलिक। इन तीनों ने भी दस दस हज़ार से ज़्यादा रन बनाए हुए हैं। अगर पूछा जाए आईपीएल में सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए हैं, तो आईपीएल में सबसे ज़्यादा रन विराट कोहली के नाम है, छह हज़ार से ज़्यादा रन हो चुके हैं। क्लियर? आईपीएल में, इंडियन प्रीमियर लीग में। आईपीएल का ये चौदहवां संस्करण चल रहा है, इस बार इंडिया में हो रहा है, पिछली बार यूएई में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? यूनाइटेड अरब अमीरात में पिछली बार हुआ था। पिछली बार की जो टाइटल स्पॉन्सर कंपनी थी वो थी ड्रीम इलेवन। क्या थी? ड्रीम इलेवन। इस बार फिर से वीवो को मिल गया है टाइटल स्पॉन्सरशिप, तो इस बार वीवो आईपीएल है। क्लियर? अगला क्वेश्चन देखते हैं। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन यानी बीआरओ की पहली महिला कमांडिंग ऑफिसर कौन बनी? तो वो बन गए हैं दोस्तों वैशाली हिवासे। कौन? वैशाली हिवासे, जो आपको इमेज में दिख रही हैं, ये बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की पहली महिला कमांडिंग ऑफिसर बन गई हैं, नियुक्त की गई हैं। इनको अभी हाल ही में इंडिया चाइना बॉर्डर पर कनेक्टिविटी प्रदान करने के लिए जिम्मेदारी सौंपी गई है। ये महाराष्ट्र की रहने वाली हैं, एमटेक की डिग्री है इनके पास। क्लियर? चलिए तो बस दोस्तों ये तो थे हमारे आज के दिन के टॉप टेन Current Affairs के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। एक बहुत ही जरूरी इन्फॉर्मेशन देनी थी आपको। आज आप लोग कोई कोर्स परचेज मत कीजिएगा, कोई लोग आज कोर्स मत परचेज कीजिएगा, क्योंकि कल दो मई है और दो मई के दिन आपको भयंकर छूट मिलने वाली है, सिर्फ और सिर्फ दो मई को। कारण क्या है कल आपको बताया जाएगा सब कुछ। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। आज का पहला क्वेश्चन है, मानव ने चंद्रमा पर अपना पहला कदम कब रखा? अगला, निम्न में से कौन सा देश ब्रिटेन का हिस्सा नहीं है? दोनों क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, दोनों के बारे में आपको जो पता हो डिटेल में आंसर कीजिएगा। वीडियो आप देख लियो हो, जाओ जल्दी से इसकी क्विज भी सॉल्व कर लो। क्विज मिल जाएगी आपको MJT ऐप पर डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ, तो एक्सप्लेनेशन देखना आप लोग मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।